बिल्ली को सहब की टेबल पर बैठा देख आप सोच रहे होंगे कि माजुरा क्या है तो हम आपको बता दे कि इस बिल्ली को सहब की पुलस ने इतने बड़े शोहर में चंद घंटों में डोण निकाला है हाला कि देवास शोहर कॉंग्रस अध्यक्ष मनोज राजानी और कॉंग्रस के अन्यन नेता पुलस को लगतार बढ़ाई दे रहे हैं कि उन्होंने बिल्ली का बच्चा अच्वंद घंटों में धूंग लिया मगर इनसान का बच्चा आज तक देवास पुलस नहीं धूंग पाई इसे को लेकर देवास पुलस पर कॉंग्रस नेता काफी आक्रोशवत दिखाते नज़र आए देखिए ये खास रिपोर्ट आपको बता दें करीब एक वर्ष पुर्व एमजी हॉस्पिटल से चोरी हुई बच्ची का देवास पुलस आज तक पता नहीं लगा पाई और बिल्ली के बच्चे के गुम हो जाने के शिकायत पर पुलस ने कुछ ही समय में बिल्ली के बच्चे को ढूंड निकाला लगभग एक वर्ष पूर्व की बात है जब जिला अस्पिताल सेंसमाच की बच्ची यहां जन्म लेती है बच्ची के परिवार में खुशी का महौल रहता है मिठाया बाटी जाती है एक दूसरे को बधाया दी जाती है वहीं दो दिन बाद ही उस बच्ची को कोई चुरा जाता है सेंसमाच की बच्ची चूरी हो जाने से खुशी का महौल गम में तबदील हो जाता है परिवार वाले पुलिस में शिकायत करते हैं और पुलिस प्रशासन का मजबा तुरंत जिला अस्पिताल पहुँचता है और अपनी जाच शुरू कर देता है सीसी टीवी कैमरे जाज चलती है मगर दो दिन की बच्ची का कोई सुराग नहीं लगता तो बच्ची के परिवार और समाजवाले मिलकर अंशन करते हैं चक्का जाम आंधुलन करते हैं इनके समर्थन करने कॉंग्रिस नेता भी वहां पहुँच जाते हैं कुछ दिनों के आंधुलन और अंश जाज उस बच्ची का कोई पता नहीं चलता बच्ची के परिजन फूट पूट कर रोते हैं मा की ममता का आचल आसुओं से भर जाता है मगर बच्ची का कोई सुराग नहीं लग पाता आखिर बच्ची गई तो गई कहां सवाल बहुत बड़ा था क्यूंकि पुलिस प्रशा करती है कि आज नहीं तो कल मेरी बच्ची मेरे पास जरूर आईगी अब शहर से चर्चा भी पूरी तरह से खत्म हो चुकी है कि बच्ची गई कहां अब कोई उस बच्ची के विशे में बाद भी नहीं करता ना धिकारी ना राज निता इसके बाद सुमवार को पुलिस के प अंद घंटों में ढूंड निकालती है और सोशल मीडिया पर बिल्ली के बच्चे ढूंडने पर पुलिस को वावाही भी मिलती है इन सब के बीच एक बड़ा सवाल कि बच्चों की आखों में बिल्ली के बच्चे के लिए निकले आसु दिखाई दिये लेकिन एक मा जिसने दो दिन बाद ही अपनी बच्ची को खो दिया वो आसु क्यों नहीं दिखाई दिये आज उस बच्ची का जिक्र कोई नहीं कर रहा सवाल ये भी कि क्या उसमा की ममता का कोई मोल नहीं है विधायक को लेके आए थे मैं खुद जाके अस्पटाल के गेट पर धरने बेटा था तब विधायक जी आके घुट्टे के बल बेटी थी उसने कहा था कि हम किसी भी हालत में बच्ची को धूंड के लाएंगे लगबे के एक साल हो गया है मनिस सेंजी मैं आप से निवधन करता हूँ आपकी पार्टी की सरकार है आप आईए सड़कों बोतरिये और प्रिस्ट पूछिए कोलेक्टर और एसपी से कि बच्ची आखिर कही कहां क्या तुमारी पुलिस इती निकम्मी है कि तुम ढूंड नहीं सकते हैं उस दो मैने की बच्ची को उस मा के हालत क्या थी उस माबाप के पूछी जाके इसकी बच्ची गई है यह पुलिस के अगर बिली डूहुन के लाई तो उसके लिए बड़े पोपोगंडा करके बड़े प्रेस में फोटो दिये जा रहे हैं मैं आश्यर सकीत हूँ यह भाजापा की ग्रनित राज जीती है भाजापा के गंदे लोगों की सरकार जब तक चल रही है आप देख रहे हैं भाजापा के लोग क्या कर रहे हैं आदिवासियों के उपर लगूशंका करते हैं आदिवासियों को गार देते हैं दददस फिट के अंदर आदिवासियों को रोज मारा कुटी कर कर लें तीन चार मेने की बात है घड़ा भर चुका है बहुत जल्दी पड़ाक्षेप इन सब का होने वाला है चार मेने बाद कमलनाद जी की सरकार आएगी इन सब से चुन-चुन कर बात की जाएगी बिल्ली का बच्चा ढूना है पुलीस में तालिया मजए मठाईया बढ़ना चाहिए देवफूरे देवास सर्म है यही तो बच्चा है वहमारे पास बच्चा क्या है बड़े सर्म की बात है एक दो साल मतलब एक साल पहले की बात है बच्ची दो दिन की घूम हुई आज तक नहीं मिल पाई है और बिल्ली के बच्चे को ढूने में बिल्कुल ठोल तासे बज रहे हैं साथ य साथ में पूरे सहर में जूएं सट्टे के अड़े वने हुएं साथ य साथ हर जिगे मावे सराप परोसी जा रही है लेकिन उसकी सुप्रकार का प्रसाशन का ध्यान नहीं या किया लगता है आपको किस सारह से जुना की एक जुम्मेधारी होती है और विभाग के आलादिकारी को सोचना चाहिए धरकार से आज हमारा यूठ नसे की तरफ बढ़ रहा है और अवेद गतिद्वे की तरफ बढ़ रहा है और इजमेश के कि शिकंजे में कसा जा रहा है उसको वच्छाने की तरफ पाहिल करना चाहिए और निशित तोर पर यह सुभात होना चाहिए और उसके अलावा भी अगर बिल्ली का बच्चा भी जिन लोगों ने अधिकारीन ढूंड़ा उनको भी साधुआ देवाज शहर के कॉंग्रेस के का सारी करता लगातार पुलिस को बढ़ाई दे रहे हैं कि इनसान क्या बच्चा तो नहीं मिला लेकिन उन्होंने बिल्ली का बच्चा कुछ ही समय में ढूंड़ी लिया और लूट रहे हैं वहाव वहाई एक बड़ा ही महतवपूर्ण विशे आज मैं बताने के लिए आपको प्रशाशन वहाँ पर उसको ढूनने के लिए लग जाता है सीसी टीवी कैमरे खंगाले जाते हैं मगर कोई सुराग नहीं लगता फिर कॉंगरेस पालिटी लगातार उन लोगों का सपोर्ट करते हुए उनके साथ धरना प्रदर्शन करती है अंशन करती है देवाश शहर के बड़े बड़े नेता आकर उस अंशन को तुड़वा देते हैं धरना खतम करवा देते हैं चक्का जाम खत्म करवा देते हैं और आश्वाशन देते हैं कुछ ही समय में आपकी बाली का आपके पास होगी मगर पूरा एक साल बीत जाने के बाद भी उस बच्ची का पता नह देता है कि आखिर वह बच्ची गई कहां होगी क्या हाल होंगे उस बच्ची के किस हालात में जीवित होगी बच्ची क्या वह बच्ची आज है तो कहां है किसके पास है इसका कोई जवाब नहीं ना देवास पुलीस के पास ना किसी राजनेता के पास एक मा से अपनी दो द विशे है और वहीं दूसरी और देवास पुलीस के पास एक आवेदन आता है कि बिल्ली का बच्चा चोरी हो गया और कुछी ही समय में देवास पुलीस उस बिल्ली के बच्चे को ढूंड निकालती है और सोशल मीडिया पर वो फोटू लगातार वाइरल होते हैं जिसमें कई सारे पुलीस को धन्यवात देते नजर आते हैं लेकिन उस बच्ची के बारे में कोई जिक्रतन नहीं करता क्या वह बच्ची मिल पाएगी या फिर इसी तरहा से उस बात को भी दबारिया जाएगा जिस तरहा से सेकड़ों बाते फाइल में दब चुकी है प्रवीन आचारी रेड नाइन न्यूस देवास